हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपका अपने चैनल basic knowledge में। दोस्तों कल आप लोग का मैथ का वीकली टेस्ट होने वाला है। फटाफट से आप लोग अपना क्वेश्चंस देख लीजिए, इसी प्रकार के क्वेश्चंस आज कल आप लोग एग्जाम में पूछे जाएंगे, ठीक है। चलिए बेसिक के साथ आप लोग बताएंगे ताकि हर एक आप लोग का बेसिक भी क्लियर हो जाए। देखिए पहला सवाल क्या है कि one minus tan square forty five degree by one plus tan square forty five degree बराबर होगा, इसका मान निकालने बोला है। तो वन है तो वन बैठा देंगे। टेन फोर्टी फाइव का वैल्यू कितना होता है सर? टेन फोर्टी फाइव का वैल्यू भी वन ही होता है, स्क्वायर है तो उसका स्क्वायर बैठा दिए, डिवाइडेड बाई बटा है वन है प्लस टेन फोर्टी फाइव फिर से, तो इसका भी वैल्यू तो वन ही होगा ना, स्क्वायर है तो स्क्वायर कर देंगे। तो वन यहाँ वन का स्क्वायर करोगे तो वन ही बचेगा, तो वन माइनस वन जीरो हो जाएगा, अब भाई वन प्लस वन टू हो जाएगा, तो जीरो बटा टू भाई जीरो ही होगा। तो कहीं भी जीरो ऑप्शन दिख रहा है आपको? बिल्कुल सर, ऑप्शन नंबर डी शायद जीरो है, बिल्कुल जीरो है, ऑप्शन नंबर डी को मार दो, समझ गए। चलो अगला सवाल है आप लोगों का, sine eighteen degree by cos seventy two degree का मान होगा। साइन अठारह डिग्री बटे कॉस बहत्तर डिग्री, इस प्रकार का सवाल मैंने पहले भी आप लोग करवाया है। क्या बताया था कि किसी एक को बदल दो, या तो ऊपर वाला या फिर नीचे वाला। चलो ऊपर वाला अगर हम बदलेंगे, कैसे बदलेंगे देखो, साइन अठारह डिग्री है ना, इसको मैं लिख सकता हूँ साइन नब्बे माइनस कितना, नब्बे में कितना घटाएंगे अठारह आएगा, तो नीचे वाला देख लेना बहत्तर घटाएंगे, ठीक है, तो बहत्तर हो जाएगा, समझ गए, बहत्तर डिग्री भागा कॉस बहत्तर डिग्री, ठीक है। अब साइन नाइन्टी माइनस थीटा क्या होता है, कॉस थीटा होता है, तो हम बैठाएंगे कॉस बहत्तर डिग्री, अब डिवाइड बाई कॉस बहत्तर तो पहले से है, तो कॉस बहत्तर कॉस बहत्तर कटिंग वन आपका फाइनल आंसर हो गया। कहीं दिख रहा है? बिल्कुल ऑप्शन नंबर बी मार दो। अगर इस प्रकार का सवाल आएगा तो छोड़ना नहीं, और ये एक सवाल अभी या बोर्ड एग्जाम में तो जो पक्का आएगा, तो इस प्रकार का टाइप्स देख लो। देखो टाइप्स जानोगे ना तो एग्जाम में सवाल नहीं छूटेगा। अगला प्रश्न है टेन ए बराबर फोर बाई थ्री, तो साइन ए का मान क्या होगा? देखो क्या दिया है, tan A is equal to four by three. हमारा टेन थीटा क्या होता है, पी बाई बी, इसलिए पी बाई बी हो गया, यानी पी का वैल्यू चार, बी का वैल्यू तीन, एच का वैल्यू निकालना है। हम लोग जानते हैं कि एच का फॉर्मूला होता है H equal to under root P square plus B square, यही होता है, होता है ना जी। अच्छा पी का स्क्वायर कितना है सर, चार, तो चार का स्क्वायर, बी का स्क्वायर कितना है तीन, तो तीन का स्क्वायर। इसको करोगे आगे तो चार का स्क्वायर आपका सोलह हो जाएगा और तीन का स्क्वायर आपका नौ हो जाएगा, सोलह नौ हो जाएगा पच्चीस, रूट पच्चीस, पच्चीस का वर्गमूल जानते ही होगे, यानी एच का वैल्यू कितना हो जाएगा पाँच। क्या बात है, एच इक्वल हो गया पाँच। और पी भी तो आपको पहले से पता है, पी का वैल्यू कितना था, पी का वैल्यू चार था और बी का वैल्यू तीन था। आपको निकालना है क्या, साइन ए। आराम से लिखो, साइन ए बराबर P by H, P by H, P का वैल्यू कितना देख सकते हो, चार है, बट एच का वैल्यू पाँच, यानी चार बटे पाँच आपका आंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर बी ताका झाकी कर रहा, मार दो उसको गोली, ठीक है। <clears throat> चलो अगला सवाल देखते हैं, ठीक है, इसी प्रकार के सवाल पूछ जाएंगे तो इसलिए आप लोग समझ लो अच्छे से। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आप लोगों का, अ, नाइन पॉइंट से आ चुका है। बोल रहा है भूमि के एक बिंदु से जो मीनार के पाद बिंदु से तीस मीटर की दूरी पर है, भूमि पर कोई बिंदु है जो एक मीनार से पाद बिंदु, मीनार के पाद बिंदु से कितना तीस मीटर दूरी पर है, मीनार के शिखर को उन्नयन कोण साठ डिग्री है तो मीनार की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। कोई मीनार है मान लो ऐसा, भूमि के कोई बिंदु से मीनार का जो दूरी है ना कितना मीटर है, तीस मीटर है, देख सकते हो लिखा हुआ है। और मीनार का शिखर ये हो गया, शिखर से शिखर का उन्नयन कोण कितना है जी, उस बिंदु से तीस डिग्री है, तो इस डिग्री मतलब वही बिंदु मानो तीस डिग्री है, कितना डिग्री, तीस डिग्री, ठीक है। तो मीनार की ऊंचाई ये निकालना है, इसको हम मानते हैं ए बी सी। तो ए बी क्या है, मीनार की ऊंचाई है, हम लिखते हैं कितना डिग्री, ये वाला दिया है हमको ये निकालना है, ये वाला दिया हुआ है ना, ये निकालना है, ये थीटा है तो ये हो गया बी, ये हो गया पी, मतलब टेन थर्टी लगाएंगे तो tan thirty degree, P by B, P बोले तो ए बी और बी बोले तो B C. P by B मतलब होता है दोस्तों लंब बटे आधार, टेन थीटा बराबर क्या होता है, लंब बटे आधार, पी मतलब लंब परपेंडिकुलर बटे बी मतलब आधार, टेन थर्टी डिग्री होता है वन बाई रूट थ्री, ठीक है, लंब बटा आधार उतना लंब हिंदी कौन लिखेगा इसलिए आप इसे ऐसे कर सकते हो, ठीक है। ए बी आपका यहाँ दिया हुआ निकालना है ए बी, और बी सी कितना है देखो तीस दिया हुआ है, तो यहाँ से आप निकाल सकते हो ए बी बराबर तीस बाई रूट थ्री हो जाएगा, ए बी बराबर क्या हो जाएगा तीस बटा रूट थ्री, ए बी बराबर तीस बटा रूट थ्री, लेकिन यहाँ तो आंसर नहीं आया, तो क्या करना रूट थ्री को ऊपर नीचे गुना कर दो, root three by root three, क्या हो जाएगा देखो ऊपर में हो जाएगा तीस रूट थ्री और नीचे में हो जाएगा root three into root three, three हो जाएगा, तीन दस से तीस कट जाएगा, यहाँ दस रूट थ्री आपका आंसर हो जाएगा। क्या आंसर है दस रूट थ्री, बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी है, समझ गए। चलो अगला सवाल देखें, बोला एक त्रिभुज पी क्यू आर में जिसका कोण क्यू समकोण है, पी क्यू तीन सेंटीमीटर है, क्यू आर छः सेंटीमीटर, तो क्यू पी आर का मान क्या होगा। देखो कोई पी क्यू आर है इसमें कोण पी क्यू सम क्यू समकोण है, ऐसा पी क्यू आर एक त्रिभुज है, ये हो गया पी, ये हो गया क्यू, ये हो गया आर, जिसमें कोण क्यू है समकोण, पी क्यू कितना है तीन centimetre, Q R P R कितना है, पी आर है छः सेंटीमीटर, तो आपको क्या निकालना है कोण Q P R, Q P R बोले तो ये वाला कोण निकालना है। अच्छा ये कोण निकालना है ना, तो हमारा ये वाला दिया हुआ है और ये वाला दिया हुआ है, इस कोण के लिए क्या है, ये आधार है, ये क्या है कर्ण है, तो आधार बटा कर्ण यानी कि बी बाई एच किसमें होता है कॉस थीटा में, तो लगाएंगे कॉस पी, क्या लगाएंगे कॉस पी, कॉस पी बराबर क्या होगा बी बाई एच, बी बोले तो पी क्यू और एच बोले तो पी आर, तो कॉस पी, कॉस पी या कॉस थीटा जो बोलना है, यहाँ पर थीटा माना थीटा मान लो, थीटा माना थीटा मान लो, इसको थीटा कर दो, क्या दिक्कत है। कॉस थीटा क्या हो जाएगा, पी क्यू कितना देखो तीन, ये कितना है छः, कट जाएगा एक बटा दो हो जाएगा, एक बटा दो कॉस कितना डिग्री होता है, तो कॉस कितना डिग्री बढ़ता है, कॉस साठ डिग्री होता है ना, कॉस साठ डिग्री यानी कि ये कोण कितना हो जाएगा साठ डिग्री, समझ गए, कॉस साठ डिग्री।
चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। Tan thirty minus one minus tan square thirty degree का वैल्यू कितना होगा? टेन थर्टी का वैल्यू होता है वन बाई रूट थ्री, बैठा देंगे हम, by one minus tan square thirty यानी कि one minus one by root three का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। ये रूट थ्री का स्क्वायर, इसका स्क्वायर, इसको सॉल्व करो, वन बाई रूट थ्री तो वन बाई रूट थ्री होगा, ये होगा one minus one by root three का स्क्वायर बाई थ्री हो जाएगा। इसका एलसीएम लोगे तो देखो कितना आ जाएगा, वन बाई रूट थ्री तो वन बाई रूट थ्री ही रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। डिवाइडेड बाई देखो तीन एक तीन और तीन एक तीन में एक जाएगा दो बटा तीन हो जाएगा, दो बटा तीन हो जाएगा। इसको हम क्रॉस गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, हम्म, A one by one by root three और three by two, one by root three into three by two, cross गुना करेंगे one by root three into three by two, ठीक है। तो इस थ्री को हम root three into root three लिख सकते हैं, या फिर रूट थ्री को ऊपर नीचे गुना कर दो, जो भी करना है करो, ठीक है। रूट थ्री को ऊपर नीचे गुना करेंगे या फिर थ्री को ही लिखो root three into root three, एक ही बात है, और root three by root three into two, तो रूट थ्री से रूट थ्री खत्म, रूट थ्री बाई टू आपका हो जाएगा। Root three by two answer आया root three by two. Root three by two कितना होता है, साइन साठ degree root three by two होता है, इसलिए साइन साठ डिग्री आपका आंसर हो जाएगा। समझ गए। अगला सवाल है cosec thirty one minus sec fifty nine degree, ठीक है। इस प्रकार का सवाल मैंने आप लोग करवाया था, तो आप लोग इसका आंसर और ये सवाल भी सेम टू सेम आप लोग करवाया था कल, तो इन दोनों का आंसर आप लोग कमेंट में जरूर बोलना, ठीक है। बहुत आसान आसान सवाल है, कुछ भी हार्ड नहीं है इसमें, ठीक है। तो चलो अगला सवाल देखते हैं। पूरा धरती पर एक मीनार ऊर्ध्वाधर खड़ी है, धरती के एक बिंदु जो मीनार के पात बिंदु से पंद्रह मीटर की दूरी है, मीनार के शिखर का उन्नयन कोण साठ डिग्री है। बोल रहा है कि धरती पर एक मीनार ऊर्ध्वाधर ऐसे खड़ी है, ठीक है, मीनार एक ऐसा सीधा मीनार खड़ी है, ठीक है। धरती के एक बिंदु जो कि मीनार के पात बिंदु से पंद्रह मीटर की दूरी पर, मान लो इतना दूरी पर, पंद्रह मीटर दूरी पर है, से मीनार का शिखर का उन्नयन कोण कितना डिग्री बना रहा है, यहाँ से शिखर का उन्नयन कोण बन रहा है कितना डिग्री, साठ डिग्री, ठीक है। चलो तो मीनार की ऊंचाई निकालना है। <clears throat> ये हो गया पंद्रह मीटर, आपको निकालना है ये सेम टू सेम। अभी एक क्वेश्चन बताएं, याद है, सेम टू सेम वही वाला लगाएगा। क्या लगाएंगे, टेन साठ डिग्री लगाएंगे, टेन साठ डिग्री पी बाई बी यानी कि A B by B C, तो टेन साठ होता है रूट थ्री, ए बी आपको निकालना है, बी सी दिया है पंद्रह, तो ए बी हो जाएगा पंद्रह रूट थ्री, गुना कर दो सीधा सीधे पंद्रह रूट थ्री हो जाएगा। क्या आंसर में है पंद्रह रूट थ्री, बिल्कुल है, देखो बी नंबर में, ठीक है। चलो अगला सवाल देखते हैं हम लोग। अगला क्या दिया है कि त्रिभुज एबीसी में जिसका कोण बी समकोण है, ए बी बराबर कोई त्रिभुज है एबीसी, ठीक है, कोई समकोण त्रिभुज है एबीसी, ए बी सी जिसका कोण बी समकोण है, ये, ये समकोण है, ठीक है। ए बी बराबर three root three, A B बराबर क्या है three root three, A C बराबर छः, ए सी बराबर छः सेंटीमीटर। तो आपको क्या निकालना है, कोण बी ए सी का मान निकालना है। बी ए सी मतलब ये वाला कोण का मान निकालना है, आराम से निकाल लोगे। इस कोण के लिए क्या है, बी है, ये क्या है एच, तो इसको हम थीटा मानते हैं, कॉस थीटा लिखते हैं। बी और एच कॉस थीटा में ही आएगा ना, तो सॉरी बी बोल रहा है, आप लोगों को पी आएगा। इस कोण के लिए क्या होगा, पी होगा, और ये क्या होगा, एच होगा। ये कोण है ना, इस कोण के सम्मुख वाला पी होता है, ये वाला पी होता है, तो पी और ये एच, तो साइन थीटा लगाएंगे, पी एच साइन थीटा आता है ना, तो पी बाई एच मतलब लंब बटे कर्ण, लंब कितना है बी सी बटा कर्ण कितना है A C, sine theta B C by A C मतलब छः बाई थ्री रूट थ्री, तीन दूनी छः कट जाएगा, टू बाई रूट थ्री आया। कुछ गलती है क्या, sine theta P by three root three by six. अच्छा पी बाई एच होता है, हम उल्टा कर दिए ना, बी सी का वैल्यू ये उल्टा कर दिए, देखो यहाँ पर ये सब उल्टा कर दिए। बी सी का वैल्यू कितना है, बी सी का वैल्यू थ्री रूट थ्री है ना, तो यहाँ थ्री रूट थ्री लिखेंगे, बटा ए सी कितना है सिक्स, अब आ जाए तीन दूनी छः, three by root three by two. तो साइन कितना degree root three by two होता है, तो बोलेगा साइन थर्टी डिग्री होता है, यानी कि थर्टी डिग्री कहाँ पे देखो ऑप्शन नंबर ए, समझ गए। तो इसी प्रकार का सवाल आप लोग एग्जाम में पूछा जाएगा, अच्छे से देख लो, ठीक है, और रिवाइज कर लो। बाकी और भी आगे वीडियोस आएंगे आप लोगों का एग्जाम, बोर्ड एग्जाम की तैयारी करने के लिए। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रख लो ताकि आगे, ठीक है, जो भी वीडियो आप लोगों को अपलोड करे वो आप लोग देख पाओ, ठीक है, और अच्छे से एग्जाम में नंबर ले पाओ। चलो, so love you all, thank you all of you. अभी इतना ही, फिर नेक्स्ट में जल्द मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।